दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने शीर्षक देख लिया होगा, जी हाँ, आज का वीडियो दीनदयाल प्लॉटिंग पे आधारित है। और मैं आ, मैं ये मानता हूँ कि मेरे जो व्यूवर्स हैं, मेरे जो जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है वो दीनदयाल प्लॉटिंग के बारे में जानते ही हैं। बट जैसे कि कुछ लोग नए भी जुड़ते हैं चैनल से और वीडियो देख रहे होते हैं, तो कई लोगों को नॉलेज नहीं है, तो मैं बता दूं कि दीनदयाल प्लॉटिंग है क्या। बेसिकली Haryana गवर्नमेंट ने 2016 में एक पॉलिसी लेके आई थी, आ, जिसके अंदर क्या हुआ था कि जैसे बेसिकली उसका पॉलिसी का मेन जो मोटिव था कि जैसे ये होती है अपना अनऑथराइज कॉलोनीज वगैरह, ये डेवलप ना हो जाए Haryana में। जैसे आप दिल्ली में देख ही रहे होंगे कि बहुत जगह पे अनऑथराइज कॉलोनीज डेवलप हो जाती है, ना पानी दे पाती है गवर्नमेंट, ना सीवर होता है, यहाँ प्रॉपर लाइट होती है, बट वहाँ पे कॉलोनी काट दी जाती है, ना गलियाँ उस पर प्रॉपर होती है, ना पार्क होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए Haryana गवर्नमेंट ने 2016 में ये पॉलिसी लेके आई थी, जिसके अंदर पहले जो लो पोटेंशियल टाउन थे, जैसे जो जैसे हाई पोटेंशियल टाउन अगर हम बात करें तो Gurgaon और फरीदाबाद को जिससे पहले दूर रखा गया था, बट फ़िलहाल अब Gurgaon को भी इसमें इंक्लूड कर लिया है। और तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अब इस चीज़ को रोकने के लिए, अनऑथराइज कॉलोनी को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने बेसिकली रूल बना दिया। पहले क्या होता था कि अगर आप Haryana में रजिस्ट्री कराना चाहते हैं, फ्लोर बाय रजिस्ट्री कराना चाहते हैं, तो 180 गज से कम प्लॉट जो होता है साइज़ में, तो उसमें आप फ्लोर बाय रजिस्ट्री नहीं करा सकते थे। बट अब एक गवर्नमेंट ने ये चीज़ देखी कि 180 गज का प्लॉट लेना हर किसी के बस की बात नहीं है, और इस तरह से तो अनऑथराइज कॉलोनीज़ को बढ़ावा मिलेगा और अनऑथराइज कॉलोनी कट्टे भी स्टार्ट हो गई थी काफ़ी जगह पे, Gurgaon में या Haryana के अन्य क्षेत्रों में। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए फिर गवर्नमेंट ने ये दीनदयाल पॉलिसी बनाई। तो इसी के अंदर अब आपको जो दीनदयाल प्लॉटिंग जो बेसिकली साइज़ कर दिया गया है, जो पचहत्तर पचहत्तर स्क्वायर यार्ड से लेके एक सौ अस्सी स्क्वायर यार्ड तक के जो साइज़ है, मतलब 180 से नीचे नीचे तक के साइजेस हैं, 179 स्क्वायर यार्ड तक का साइज़ अब मिलता है आपको दीनदयाल प्लॉटिंग में, और आप यहाँ पे फ्लोर बाय रजिस्ट्री करा सकते हैं। तो, तो एक तरह से बेसिकली ये जो अनऑथराइज कॉलोनीज़ को कंट्रोल करने के लिए ये पॉलिसी आई। हाँ, बाकी ये रहा कि Gurgaon में जब ये पॉलिसी आई तो कुछ अपेक्षाएं अलग थी, और पर उन अपेक्षाओं के उलट देखा गया। और यहाँ पे रेट, क्योंकि यहाँ पे रेट कैपिंग नहीं रखी थी गवर्नमेंट ने, तो बेसिकली जैसे आप Affordable housing में देखते हैं Haryana में, तो वहाँ पे रेट कैपिंग है, प्री डिसाइडेड होते हैं, रेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है। बट इस पॉलिसी में ये थोड़ी सी खामी लगी मुझे।
तो इस कारणवश यहाँ पे देखा गया कि कोई बिल्डर ने एक्स रेट चार्ज किया, किसी बिल्डर ने वाई, और जिसको देखते देखते मतलब इतने रेट बढ़ गए Gurgaon में, तो खासकर इतने रेट्स बढ़ गए प्लॉट्स के कि एक आम आदमी के बजट से बाहर हो गई चीज़ें। मतलब नाम तो दीनदयाल रखा गया पॉलिसी पर, बट यहाँ पे ना कहीं दीन दिखा ना कहीं यहाँ पे दयाल दिखा। बट देखिए दोस्तों, अब जो हो गया अब उसको तो हम खैर नहीं चेंज कर सकते। अब ये तो गवर्नमेंट या तो कोई इस पे स्टेप ले तो शायद कुछ चीज़ें कंट्रोल में आए, बट हमारे आपके कहने से तो शायद चीज़ें नहीं होंगी। बट हाँ, हाल फिलहाल एक जो प्रोजेक्ट है, Upcoming प्रोजेक्ट है, near to basically Gurgaon है। अगर हम Gurgaon से मेन Gurgaon की बात करें तो 12-13 किलोमीटर का डिस्टेंस रहता है यहाँ से। और ये डिस्ट्रिक्ट झज्जर में आ रहा है। ये प्लॉटिंग बड़सा, बड़सा करके जगह है जहाँ पे आपने एम्स जो बना है कैंसर के लिए स्पेशलिस्ट जो बना है, कैंसर के लिए स्पेशल एम्स जो बना है, ये वहाँ पे आ रहा है। दीनदयाल प्लॉट का प्रोजेक्ट आ रहा है। तो उसी की बेसिकली इस वीडियो में साइट विज़िट की है और इस वीडियो में चीज़ें दिखाने की कोशिश की है। और इसमें आपको मैं बता दूं कि जो आज के टाइम में अगर आपको Gurgaon में अगर आपने दीनदयाल प्लॉटिंग का रेट पता किया इवन दो सोना में, तो उससे आधे से भी, मतलब अगर हम सोना की बात करें, Gurgaon तो बहुत खैर बहुत ज़्यादा रेट हो चुके हैं। अगर हम सोना से की बात करें तो सोना में जो रेट आज के समय में चल रहा है लगभग 80-85 का रेट सोना में भी पहुंच चुका है। अगर हम सोना मेन रोड की बात करते हैं तो, और जबकि वहाँ का डिस्टेंस अगर आप सोना का अगर मेन Gurgaon से आप डिस्टेंस देखें तो काफ़ी हो जाता है, और बीच में अभी टोल भी आ रहा है सोना रोड पे। तो अगर उस हिसाब से देखें, ये लोकेशन को देखें तो ये एज एन डिस्टेंस भी कोई ज़्यादा नहीं है। और हाँ, पर ये ज़रूर है कि अभी ये लोकेशन डेवलपिंग है, थोड़ा डेवलपिंग स्टेज पे है, इनिशियल स्टेज पे है, तो यहाँ पे थोड़ी चीज़ें समय लेंगी डेवलप होने में। बट हाँ, अगर आज आप यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो आगे आने वाले समय में आपको अच्छे टाइम मतलब फ्यूचर में रिटर्न ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी प्लानिंग है गवर्नमेंट की। जैसे सोना को बसाया जा रहा है, ऐसे ही आ, ये वाले जो बड़सा करके जो जगह है यहाँ पे भी बसावट और प्लानिंग की जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा, Haryana गवर्नमेंट के द्वारा। तो यही सब है इस बेसिकली इस वीडियो में डिटेल है। पहले तो चलिए मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और आपको साइट दिखाता हूँ, एक्चुअल में साइट समझाता हूँ कि कहाँ से किस इसकी क्या दूरी है और कैसी साइट है और यहाँ पे क्या आसपास में क्या डेवलपमेंट है। तो वो आप देखेंगे तो फिर उसके बाद में हम और विस्तार से इस पे चर्चा करेंगे कि ये कैसा रहेगा प्रोजेक्ट, इसमें आपको बढ़ना चाहिए या किसको अप्लाई करना चाहिए या किसके लिए अच्छा है ये प्रोजेक्ट वगैरह वगैरह। तो चलिए दोस्तों, पहले आपको मैं स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और वहाँ पे आप देखिए कि कैसी ये साइट है। चलिए आओ चलें।
हाय दोस्तों, अभी आप जो स्क्रीन पे एक लैंड का पैच देख रहे होंगे जो बेसिकली थोड़ा अलग सा नज़र आ रहा है, बेसिकली ये देख सकते हैं। तो ये ही ये प्रोजेक्ट की लैंड है, बेसिकली ये पंद्रह एकड़ की लैंड है और ये झज्जर डिस्ट्रिक्ट में बादशाह बादशाह करके जगह है, बेसिकली बादशाह जहाँ पे ये प्रोजेक्ट आ रहा है। तो अभी उसकी आप लैंड देख रहे हैं, जहाँ पे बेसिकली आप जानते होंगे कि एम्स का कैंसर इंस्टीट्यूट है वो बना हुआ है, ये यहाँ से नियर बाई है। तो अभी आप ये देख पा रहे होंगे कि इस तरह का कुछ लैंड है। दोस्तों ये जो आप अपनी स्क्रीन के सामने देख रहे होंगे, और ये जी बेसिकली एक दीनदयाल प्रोजेक्ट है जो कि बहुत ही किफ़ायती कीमत पे आ रहा है। Gurgaon से काफ़ी नज़दीक है ये लोकेशन, मात्र 10-12 किलोमीटर की रेंज में है। मतलब अगर हम सोहना की बात करते हैं तो सोहना से भी नज़दीक पड़ेगी ये लोकेशन। तो ये देख सकते हैं अभी कुछ इस तरह से काम चल रहा है और ये देख सकते हैं अभी आसपास तो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं है, बट जैसे जैसे डेवलपमेंट आएगा और तो ये एरिया अच्छा प्रोग्रेस कर जाएगा। और अगर हम सामने की तरफ देखें तो आ, मैं आपको दिखाऊं, ये जो सामने की तरफ आपको बिल्डिंग नज़र आ रही हैं ये एम्स है, जो बेसिकली आता है डिस्ट्रिक्ट झज्जर में है, पर बहुत नज़दीक है Gurgaon से। मतलब अगर हम Gurgaon से इसकी डिस्टेंस दिखाऊंगा मैं आपको वर्चुअल टूर के थ्रू, तो आप देखेंगे कि काफ़ी नज़दीक है। और वहाँ पे ये प्लॉटिंग आ रही है, दीनदयाल के अंदर ये प्लॉटिंग आ रही है, ये लैंड आप देख सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ से बेसिकली इस लैंड पैच से जो है ये प्रोजेक्ट का जो लैंड है यहाँ से दिल्ली बॉर्डर का डिस्टेंस दिखा रहा हूँ, जो कि मात्र 300 मीटर के आसपास है, तो वो देख सकते हैं। और यहाँ से अगर हम नजफगढ़ की बात करें तो नजफगढ़ जो एरिया आ जाता है दिल्ली में वो भी 20 किलोमीटर है बस यहाँ से। तो देख सकते हैं ये 300 मीटर पे यहाँ पे ही बेसिकली दिल्ली बॉर्डर है। और यहाँ पे एमसीडी का चेक पोस्ट भी था जब हम यहाँ से ही आए थे, बेसिकली हम दिल्ली की तरफ से आए थे। तो नजफगढ़ यहाँ से मात्र 20 किलोमीटर की दूरी पे है। अब दोस्तों मैं यहीं से आपको जो Residential कॉम्प्लेक्स दिखाया था पहले मैंने वीडियो में, आ, उसका डिस्टेंस दिखा रहा हूँ, जो एम्स वालों का Residential कॉम्प्लेक्स है, तो वो आप देख सकते हैं कि कितना दूर है। अब ये देखिए 200 मीटर, ये 500 मीटर हो गया डिस्टेंस। तो यहाँ से आप देख पाएंगे कि उस जो कॉम्प्लेक्स जो दिख रहा था आपको वीडियो में, तो एग्जैक्टली कितना दूर है। तो ये देखिए आगे बढ़ रहे हैं तो डिस्टेंस बढ़ रहा है, आ, ये देख सकते हैं।
ये 1.85 और ये बैक साइड आ गए हम उसके बेसिकली जो Residential कॉम्प्लेक्स है उसके बैक साइड में आ गए। और ये देखिए, और ये हम आ गए उसके फ्रंट पे। तो देख सकते हैं ढाई किलोमीटर का डिस्टेंस है। दोस्तों ये देखिए, अब आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे Residential कॉम्प्लेक्स NCI AIIMS Badsa Jhajjar. तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ये Residential अपार्टमेंट्स है जो एम्स में जो वर्कर काम करते हैं, जो ये झज्जर में जो एम्स खुला है उसके। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से कुछ क्वार्टर्स बनाए हैं, स्टाफ क्वार्टर। और यहाँ से हमारी जो साइट का डिस्टेंस होगा, जो दीनदयाल को प्लॉटिंग की साइट आ रही है, मात्र मात्र ढाई और बहुत अच्छी जगह पे है बेसिकली ये साइट।
किलोमीटर का।
और इन फ्यूचर काफ़ी डेवलपमेंट होना है इस एरिया में। तो आप देख सकते हैं, मतलब अभी फ़िलहाल अभी तो खैर डेवलपिंग स्टेज पे है एरिया, बट इन फ्यूचर आपको पता ही है, जैसे अगर जिस जगह पे इतना बड़ा एम्स हॉस्पिटल आ जाए तो वहाँ पे तो चीज़ें अपने आप ही ऑटोमेटिकली डेवलप होंगी। आ, बस हाँ, थोड़ा समय तो ज़रूर लगेगा। ये देख सकते हैं दोस्तों, देखिए मैंने आपको Residential कॉम्प्लेक्स दिखा दिया। अब यहाँ से मैं आपको एक्चुअल जो एम्स हॉस्पिटल है आ, वहाँ का डिस्टेंस दिखा रहा हूँ। तो आप ये देख सकते हैं, ये आ, ये देखिए थ्री किलोमीटर्स जो हमारी साइट है वहाँ से तीन किलोमीटर का डिस्टेंस है। ये आप देख पा रहे होंगे कि ये जो रोड है इसके लेफ़्ट साइड में एम्स का गेट है और यहाँ पे राइट साइड में ये Residential कॉम्प्लेक्स है, जो ये Residential कॉम्प्लेक्स जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था। तो रोड के राइट साइड में Residential कॉम्प्लेक्स है और लेफ़्ट साइड में एम्स हॉस्पिटल है। और दोस्तों अब मैं फाइनली आपको हमारी जो लोकेशन है, जो प्रोजेक्ट की लोकेशन है, वहाँ से आपको Dwarkaexpressway का डिस्टेंस दिखा रहा हूँ। बेसिकली ये सेक्टर 102 के पास हम लोग निकलेंगे। और ये देखिए आगे हम बढ़ रहे हैं जैसे जैसे, और उससे पहले एक एसजीटी यूनिवर्सिटी भी आती है तो वो भी दिखाऊंगा, जो कि हमारी साइड से लगभग लगभग छः किलोमीटर की दूरी पे है। और यहाँ पे भी काफ़ी बच्चे स्टडी के लिए आते हैं, तो वो भी मैं दिखाऊंगा ऑन द वे. तो अभी हम Dwarkaexpressway की तरफ बढ़ रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। और आपको ऑन the way जो मैंने बताया था S D S G T university, वो भी दिखाऊंगा। आ, ये देखिए अब मैं ये इस तरफ आ गया एस जी टी यूनिवर्सिटी की तरफ। तो ये देख पा रहे होंगे six point nine zero approximately six kilometre ही है, ये अंदर तक डिस्टेंस दिखा रहा है यहाँ से मैंने आपको। तो ये एस जी टी यूनिवर्सिटी है जो कि मेन रोड पे ही पड़ती है, जिस पे एम्स पड़ता है। इस एस जी टी यूनिवर्सिटी में बच्चे Haryana से, दिल्ली से एंड अदर स्टेट से भी आते हैं। काफ़ी सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं इस यूनिवर्सिटी में, तो इसलिए काफ़ी स्टेट से मतलब बच्चे यहाँ पे स्टडी करने के लिए आते हैं। अब देखिए हम वो यूनिवर्सिटी से आगे की तरफ बढ़ गए और ये आगे हम Dwarkaexpressway की तरफ जा रहे हैं। बेसिकली रास्ते में धनकोट भी आएगा। धनकोट तो काफ़ी फेमस है, बेसिकली जो धनकोट विलेज है काफ़ी फेमस है Gurgaon में। तो धनकोट के बारे में तो Gurgaon वासी जानते ही हैं। तो अभी देखेंगे हम रास्ते में बढ़ रहे हैं आगे, ये देखेंगे एट किलोमीटर हो गया डिस्टेंस और ये देखिए एट पॉइंट टू ज़ीरो, तो आगे बढ़ते जा रहे हैं बेसिकली हम लोग। ये देख पा रहे होंगे आप स्क्रीन पर, ये देखिए आगे आगे डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है, नौ किलोमीटर दस किलोमीटर हो गया। अब अप्रॉक्सीमेटली हम जो धनकोट विलेज है उसके आसपास पहुंच गए हैं। ये एग्जैक्टली हम धनकोट के अंदर एंटर कर चुके हैं। ये देखिए इलेवन पॉइंट सिक्स, और बाहर से भी एक रास्ता जाता है बट मैंने अंदर से डिस्टेंस दिखा दिया क्योंकि हम वही गोल चक्कर पे पहुंचेंगे जहाँ पे एम आर का Gurgaon ग्रीन्स करके प्रोजेक्ट है और आर ओ एफ आलियाज है। ये देखिए हम उसी गोल चक्कर पे पहुंच गए और ये सत्या का एक मार्केट है। और ये देखिए आर ओ एफ आलियाज भी दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पर। ये एक सौ दो सेक्टर में आता है सारी ये प्रोजेक्ट। और ये आपको जो स्क्रीन पे दिख रहे हैं छोटे छोटे से फ्लैट्स दिख रहे होंगे, ये सन सिटी है। और उसके साथ में कॉन्शेंट आया था, ये वाले जो जहाँ पे मैं पॉइंटर ले जा रहा हूँ वहाँ पे कॉन्शेंट का प्रोजेक्ट आया था। और ये हेरिटेज मैक्स है जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है। और ये हम एग्जैक्टली Dwarkaexpressway पे पहुँच गए। तो देखेंगे तेरह किलोमीटर का मात्र डिस्टेंस है। और ये तो दोस्तों आपने देख लिया कि ये जो हम पहुंच गए Dwarkaexpressway पे, और Dwarkaexpressway और हमारी जो प्रोजेक्ट लोकेशन है तेरह किलोमीटर का डिस्टेंस है मात्र। तो और ये आगे जाके सीधा बसई की तरफ चला जाएगा रास्ता। ये चौक पड़ता है जहाँ पे हेरिटेज मैक्स का प्रोजेक्ट आता है और ये आगे बसई की तरफ भी बढ़ जाएंगे हम।
हाँ तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपने ये पूरा साइट विज़िट का वीडियो देख लिया और आपको इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी हद तक क्लैरिटी मिल गई होगी कि कैसी लोकेशन पे ये प्रोजेक्ट है और क्या-क्या यहाँ पे मतलब प्लस पॉइंट हो सकते हैं, कैसी कनेक्टिविटी है वगैरह वगैरह। अब देखिए इसमें अब काफ़ी लोग थोड़े से दुविधा में होंगे और मैं बता दूं, देखिए रेट्स अप्रॉक्सीमेटली अभी बता सकता हूँ कि इसके रेट जो होंगे थर्टी, जो कंपनी कोट कर रही है, जो भी बिल्डर कोट कर रहा है वो thirty thousand rupees per square yard का कोटिंग कर रहा है। तो अगर हम इस टाइम में अगर सोहना में पकड़ के चलते हैं, सोहना मेन रोड पे वहाँ पे पचासी नब्बे का रेट हो चुका है, Gurgaon में एक लाख से ऊपर का रेट हो चुका है। तो एक जो प्लॉट का सपना होता है तो वो तो Gurgaon और सोहना में तो एक आम आदमी की कहते हैं कि जेब से बाहर जा चुका है। तो आ, ये एक नया एरिया है, नया डेवलपिंग एरिया है और यहाँ पे आप चीज़ें ले सकते हैं। इमीडिएटली तो मैं नहीं कहूँगा कि आप यहाँ पे जाके शिफ्ट हो जाएंगे, तो यहाँ पे जाके एकदम तुरंत रह सकते हैं बना के। हाँ, बट ये है कि चार से पाँच साल के हॉरिजन में अगर हम देखें तो आसपास जब जब डेवलपमेंट होंगी, क्योंकि गवर्नमेंट के और भी प्लान्स हैं यहाँ पे डेवलपमेंट के, तो वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से कुछ हद तक शेयर करने की आपसे कोशिश करूँगा। तो देख सकते हैं अभी ये स्क्रीन पे आपको कुछ चीज़ें दिख रही होंगी, तो इसे आप पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। तो इस तरह के कुछ प्लान्स हैं और भी रहेंगे। आ, तो एरिया तो इन फ्यूचर डेवलप करेगा, बट हाँ इमीडिएटली मतलब आपको अगर कोई एंड यूज़र है तो उसके लिए नहीं है, आ, थोड़ा सा इन्वेस्टर के लिए बेटर रहेगा और थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए रखेंगे। अगर देखिए पाँच सात साल में तो कुछ ना कुछ वहाँ पे डेवलपमेंट अच्छा हो जाएगा। बाकी ये है हाँ मतलब कि पूरा अगर मैं कहूँ तो और अच्छा डेवलप होने के लिए मैक्सिमम टेन ईयर का तो एक लगेगा ही, मतलब एक दशक तो चाहिए ही चाहिए यहाँ पे और ज़्यादा डेवलपमेंट होने में। बाकी रोड वगैरह की कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं है। अगर वैसे कोई जैसे इन फ्यूचर जैसे चार से पाँच साल में अगर कुछ हद तक अच्छा डेवलपमेंट आ जाता है यहाँ पे तो अच्छे खासे रेट आपको देखने को मिलेंगे। और एक अगर जैसे प्लॉट का सपना होता है, आप कई कहते हैं कि Gurgaon वासी अब क्या है कि प्लॉट जिनको लेना है वो मजबूरन क्या होता है कि इतने रेट बढ़ चुके हैं Gurgaon में, तो वो आ, या तो Noida की तरफ रुख कर रहे हैं या कहीं और देख रहे हैं प्लॉटिंग में, तो उनके लिए एक अच्छा विकल्प है क्योंकि यहाँ पे रेट्स भी आपको आ, आ, मेरा जो मानना है, जो मेरा अनुमान कहता है पाँच से छः साल में आ, डबल हो जाएंगे रेट्स। और मतलब ये रहेगा कि आपको जैसे जो Gurgaon से होता है तो एक वो होता है कि Gurgaon के आसपास में कनेक्टिविटी रहेगा उसका, मतलब आसपास में ही अगर उसकी प्रॉपर्टी है तो वो वहाँ से कनेक्टेड रहता है। तो Gurgaon वासी के लिए Noida या यूपी में जाके इन्वेस्ट करना थोड़ा सा आ, मतलब करने को तो आप कर ही सकते हैं, उसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, बट ये है कि थोड़ा सा वो दूर हो जाता है और वहाँ पे फिर चीज़ों को मतलब मॉनिटर करना, वो सब जाना आना देखना, वो थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता। तो उस टाइप के लोगों के लिए ये एक अच्छा विकल्प साबित होने वाला है। और यहाँ पे आ, मेरे ख्याल से ये इकलौता प्रोजेक्ट नहीं आएगा आप, क्योंकि एक प्रोजेक्ट तो स्टार्ट करता है उस लोकेशन को, वहाँ पे फिर रेगुलर और बिल्डर्स के भी प्रोजेक्ट आते हैं। तो आ, देख सकते हैं एक investment के तौर पे इस इस प्रोडक्ट को देख सकते हैं, ये दीनदयाल प्रोजेक्ट को देख सकते हैं। जैस जिनको भी investment करना है और प्लॉट में ही करना है तो उनके लिए मेरे हिसाब से बेस्ट है। और थोड़ा सा लंबे समय के लिए सोच के चलिएगा, एकदम शॉर्ट टर्म नहीं कि भाई आज लिया और कल रेट बढ़ गए। और वैसे भी देखिए मेरा जो अनुमान जो कहता है कि जो आप जैसे Gurgaon में जो रेट इस टाइम हो चुके हैं, जो भी रेट चल रहे हैं, अगर हम Gurgaon में कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं, प्लॉट ले रहे हैं, तो उसमें अगर हम दो से चार साल के बाद अगर हम देखें तो उतना एप्रिसिएशन नहीं मिलेगा जहाँ पे, जहाँ तक मुझे लग रहा है यहाँ मिलेगा, क्योंकि ये डेवलपिंग स्टेज पे है और Gurgaon में काफ़ी हद तक डेवलपमेंट हो चुकी है। अगर हम NewGurgaon या एस पी आर रोड की भी बात करते हैं या फिर Dwarkaexpressway की भी बात करते हैं तो वहाँ पे भी अभी रेट जो है आसमान छू रहे हैं प्लॉटों के। और अगर यहाँ पे अगर हम बात करें चार से पाँच साल में तो उतना रेट नहीं बढ़ने की उम्मीद है। और अगर आप आर ओ आई की बात करते हैं, जैसे हम आर ओ आई देखें कि भाई हम एक लाख रुपए गज ले रहे हैं प्लॉट अगर हम Gurgaon जैसी जगह पे, और अगर वो एक, एक का सवा हो जाता है पाँच लाख पाँच साल में, तो वो इतना अच्छा रिटर्न नहीं माना जाएगा। ऐसे ही मतलब पच्चीस परसेंट का रिटर्न। तो अगर हमारा ये आ, जो भी है ये वाली प्लॉटिंग हम आज लेते हैं और ये हमारी डबल हो जाएगी तो एक हंड्रेड परसेंट रिटर्न हो जाता है, तो जो कि पॉसिबल भी लगता है कि मतलब क्योंकि तीस से साठ होना पॉसिबल है, बट अब लाख से दो लाख जो होना वो थोड़ा सा टफ है काफ़ी मेरे हिसाब से। बाकी खैर आप लोग आप लोगों की अपनी राय है, आप लोग अपने आप क्या सोचते हैं आप इस पर कमेंट कर सकते हैं। अगर आप मेरी बातों से एग्री कर रहे हैं तो आप इस पर एग्री ज़रूर लिख सकते हैं, इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप मेरी बातों से डिसएग्री करते हैं तो डिसएग्री भी लिख सकते हैं कि हाँ शायद मेरे अनुमान गलत हैं। बट मैंने देखा है कि प्लॉटों में चाहे हम सोना की भी बात करें, अगर आ, सोना में भी आ, जैसे आप लोगों ने मेरा एक काफ़ी लोगों ने शायद वीडियो देखा भी होगा कि सोना में मैंने फ्लैट्स के लिए मना ही किया था, तो फ्लैट्स के लिए ज़रूर अभी भी मना ही है। बट हाँ आ, जो यहाँ पे प्लॉटिंग आई थी और प्लॉटिंग खासकर सोना रोड पे आई थी तो उसमें अच्छा खासा उछाल देखा गया है। तो प्लॉट्स मेरे ख्याल से हर जगह ही बढ़ रहे हैं। इवन दो अगर हम Haryana की बात करते हैं, रोहतक पे प्लॉट्स के रेट उठा लीजिए, फरीदाबाद में उठा लीजिए, सोना में उठा लीजिए, कहीं पे भी प्लॉट्स के रेट गिर नहीं रहे। तो उसी हिसाब से मेरा जो अनुमान कहता है यहाँ पे भी अच्छे खासे रेट होंगे, पाँच से छः साल में आपको यहाँ पे डबल तो कम से कम हो ही जाएंगे रेट। तो यही है मेरा अनुमान है। बाकी अपनी राय, जैसे मैंने आपको इनिशियली पूछा भी वीडियो में, आप अपनी राय भी दे सकते हैं। और आप बताइए कि आपको क्या लगता है। और देखिए यहाँ पे एक और मैं बता दूं कि एक और सर्वे भी हुआ है इस रूट पे। अब वो मैं मेरे को एग्जैक्टली नहीं कह सकता कि वो मतलब मेट्रो लाइन का सर्वे है जो कि बादशाह एम्स तक का प्लानिंग है। वो सर्वे का मैं बेसिकली जो सर्वे का रूट मैप है वो मैं भी दिखा रहा हूँ आपको, देखिए स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो अब ये मोरलेस देखिए Dwarkaexpressway से स्टार्ट होकर, मतलब द्वारका से Dwarkaexpressway करता हुआ ये एम्स बादशाह तक जा रहा है। अब ये मैं नहीं कह सकता कि ये हाँ होगा, ये कब होगा, ये एग्जैक्टली डेडलाइंस मैं नहीं बता सकता, बट अगर कभी भी ये फ्यूचर में होता है, क्योंकि इस पे ऊपर सर्वे हुआ है, तो जाहिर सी बात है कि इसका फ़ायदा भी इस लोकेशन को ज़रूर मिलेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों, अब किसी को सस्ता investment करनी है, प्लॉट में investment करनी है अभी, और दिल्ली से भी, हाँ हाँ अगर हमें, मैं एक पॉइंट मैं मिस कर गया था कि अगर हम दिल्ली से बात करते हैं, जैसे मैं नजफगढ़ से इस लोकेशन का डिस्टेंस निकालूं तो मात्र 20 किलोमीटर का डिस्टेंस है। मतलब अगर हम देखें तो दिल्ली से भी पास है और Gurgaon से तो पास है ही, आपने देख ही लिया जो मैंने आपको वीडियो के माध्यम से दिखाया। तो एक ठीक लोकेशन है, मतलब बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और ऐसी जगह पे नहीं है कि भाई जहाँ पे आप रोज़ आ जाके नहीं देख सकते। अगर आप Gurgaon वासी हैं तो ऑब्वियसली आप हर दूसरे मतलब दूसरे तीसरे मंथ जाके चक्कर भी लगा के इस लोकेशन पे देख सकते हैं। तो यही था बस दोस्तों इस वीडियो में। आशा करता हूँ देखिए वीडियो भी पसंद आया होगा और वीडियो की तरह, और आपने ये वीडियो देखिए यहाँ तक देख लिया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करके जाइएगा। और देखिए जिसको भी इन प्लॉटिंग के बारे में और डिटेल चाहिए तो वो मेरे से कनेक्ट कर सकता है। और देखिए मेरे से कनेक्ट करने के लिए उससे बेसिकली हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहाँ पे आके आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम लिंक के थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा वेबसाइट का भी लिंक है, तो वेबसाइट के लिंक पे भी नंबर दिया गया है मेरा, तो वहाँ से भी आप कॉल कर सकते हैं। बट टेलीग्राम पे ज़्यादा फिजिबल रहता हूँ मैं, टेलीग्राम पे ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, तो आप टेलीग्राम पे मेरे को ज्वाइन करें, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें और वहाँ से आप मैसेज करके इसके, इस प्रोजेक्ट की और भी थोड़ी डिटेलिंग मेरे से ले सकते हैं। तो चले दोस्तों अब इस वीडियो को यहीं अंत करते हैं और अब आपको जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों bye bye and take care.